Good morning dear students. जैसा कि मैंने बताया था, आज हम BA first year English literature first paper के मुख्य प्रश्नों के बारे में हम आज चर्चा करेंगे, जिसमें हम सबसे पहले जो लेंथी व डिस्क्रिप्टिव प्रश्न हैं उनके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। चलो आओ अब हम इसके बारे में चर्चा करते हैं। ये पेपर फर्स्ट है जिसमें हम सबसे पहले लॉन्ग क्वेश्चन के बारे में चर्चा करेंगे। ये ब्रिटिश पोइट्री के क्वेश्चन हैं। जैसा कि मैंने तुम्हें पिछले वीडियो में बताया था कि ब्रिटिश पोइट्री में से तीन बड़े प्रश्न पूछे जाते हैं, जिनमें से हमें हमारी चॉइस का कोई सा भी एक प्रश्न हल करना अनिवार्य होता है। आज इस वीडियो में मैं तुम्हें ब्रिटिश पोइट्री के बारे में बता रहा हूं, जिसमें ये तीन प्रश्न दिए हुए हैं जो संभवतया 2020 के पेपर के लिए महत्वपूर्ण है। जिसमें हमारा पहला प्रश्न है, write a critical appreciation about the poem Shall I Compare Thee. William Shakespeare की दो पोइट्रीज है, एक रिमेम्बरेंस है, एक शेल I compare दी है और एक not marble nor the gilded monuments है, जिनमें इस बार 2020 में शेल I compare दी महत्वपूर्ण मानी गई है। इसके बाद अथवा में दूसरा प्रश्न है हमारे, write a critical appreciation about the poem on his twenty third birthday, जो जॉन मिल्टन की महत्वपूर्ण पोइम है। जॉन मिल्टन की दो पोइट्रीज है, ऑन his blindness और on his twenty third birthday. On his blindness के बारे में पहले प्रश्न पूछा जा सकता है, इस बार संभवतया on his twenty third birthday का लंबा प्रश्न पूछा जा सकता है। इसके बाद इसमें थर्ड क्वेश्चन है अथवा में, write a critical appreciation about the poem to his coy mistress. ये एंड्रू मार्वल की पोएम है, ये पहले भी पूछी जा चुकी है, लेकिन इस बार भी जहां तक संभवतया है इससे प्रश्न पूछा जा सकता है। इसके बाद इसमें जो प्रश्न दिया हुआ है वो है write a critical comment about the great poem Death be not proud. Death be not proud John Donne के द्वारा लिखी गई एक पोएम है जो गत वर्ष 2019 में भी पूछी गई है, लेकिन जहां तक संभवतया मुझे आशंका है कि इस बार, इस बार भी इसमें से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये चार प्रश्न बड़े प्रश्न हैं हमारे ब्रिटिश पोइट्री में से जो आंशिक रूप से 2020 के प्रश्न पत्र में पूछा जा सकता है। पोइट्री में से प्रश्न पूछे जाते हैं, इसमें से भी तीन प्रश्न दिए हुए रहते हैं, जिसमें से हमें हमारी चॉइस के अनुसार एक प्रश्न करना जरूरी होता है। मैं तुम्हें इनमें से कुछ प्रश्नों के बारे में बता रहा हूं जो दो, 2020 के प्रश्न पत्र के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जिसमें पहला प्रश्न है write a critical about the poem our Casuarina tree, जो तोरू दत्त के द्वारा लिखी गई पोएम है। तोरू दत्त के हमारे सिलेबस में दो पोइट्रीज है, एक है लोटस और दूसरी है कैजुरिना ट्री। इस बार 2020 के लिए कैजुरिना ट्री महत्वपूर्ण मानी गई है।
सेकंड क्वेश्चन है इसमें write a critical comment about the poem where the mind is without fear. ये विलियम शेक्सपियर की पोइम है, सॉरी यह विलियम शेक्सपियर की नहीं, ये रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई पोइम है जो एक सोनेट पोइम है। इसे हेवन ऑफ फ्रीडम के रूप में, हेवन ऑफ फ्रीडम के नाम के रूप में भी इसको जाना जाता है। इसके बाद थर्ड जो प्रश्न है हमारा वो सरोजनी नायडू में से पूछा गया है। सरोजनी नायडू के सिलेबस में हमारे दो पोइट्री है, एक तो है इंडियन वेवर्स और ए सॉन्ग ऑफ राधा, जिसमें से 2020 के लिए प्रश्न पत्र के लिए इंडियन वेवर्स इस कविता को महत्वपूर्ण माना गया है, जिसमें प्रश्न आएगा हमारे write a critical comment about the poem Indian weavers. इस तरह से ब्रिटिश पोइट्री और इंडियन पोइट्री में से हमारे तीन-तीन प्रश्न पूछे जाएँगे। इनमें से हमें कोई एक प्रश्न हल करना जरूरी होता है और हर प्रश्न का 20 अंक निर्धारित होता है। जैसा कि मैंने तुम्हें बताया है, ये सारे के सारे इस साल आने वाले पेपर के महत्वपूर्ण प्रश्नों में से ये माने गए हैं। इसके बाद सी सेक्शन में ड्रामा से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है। जैसा कि हमारे सिलेबस में विलियम शेक्सपियर का एक महत्वपूर्ण ड्रामा है एज you like it. जैसा कि मुझे आशंका है या संभावना है, इसमें से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाएँगे जो मैं तुम्हें एक्सप्लेन करने की यहाँ पर कोशिश कर रहा हूं, जो महत्वपूर्ण प्रश्नों में से हैं। पहला प्रश्न है इसमें define As You Like It is a pastoral comedy drama with its theme and plot. इसमें जो प्रश्न पूछा गया है आपको ये एक्सप्लेन करना है कि ये पेस्ट्रोल कॉमेडी ड्रामा कैसे है इसकी थीम और प्लॉट के साथ में। और अथवा में इसमें से एक और प्रश्न पूछा जा सकता है, give a detailed description about all four love pairs in the drama and wrote how do they meet to one another in the jungle Arden. जैसा कि एज you like it में जो कहानी दी गई है वो चार लव पेयर्स की दी गई है। हमें इस प्रश्न में जो प्रश्न पूछा गया है उसके अनुसार उन चार लव पेयर्स के बारे में बताते हुए ये बताना है कि ये चारों के चारों जंगल आर्डन में कैसे मिलते हैं और इस तरह से हमें इस प्रश्न को पूरा करना है। इसमें फिर अथवा में एक प्रश्न है जो आंशिक रूप से महत्वपूर्ण है 2020 के प्रश्न पत्र के लिए, जिसमें दिया गया है write about love, romance, cheating and revenge in the drama As You Like It and draw character sketch about Rosalind, Orlando, senior Duke, Duke Frederick और शीलिया। ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है इसे विशेष रूप से आप याद करें क्योंकि इस ड्रामा में लव रोमांस को भी बताया गया है और रिवेंज को भी बताया गया है। और प्रत्येक बार जैसा कि गत वर्ष भी ओरलैंडो का कैरेक्टर पूछा गया था, तो हो सकता है कि इस बार भी आपके इनमें से कोई भी एक कैरेक्टर के बारे में पूछा जा सकता है। इसीलिए आप इसके महत्वपूर्ण जो कैरेक्टर हैं वो है Orlando, Rosalind, senior Duke, Duke Frederick और शीलिया। तो आप इनके कैरेक्टरों के बारे में भी अच्छे तरीके से नॉलेज रखें। इसके बाद अथवा में एक प्रश्न है, give a critical note about the drama As You Like It and define this drama is a mirror of British culture. ये सारे के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो संभावित रूप से 2020 में पूछे जाने योग्य हैं। इन सभी प्रश्न पत्रों को आप हल करते समय आप ये जरूर ध्यान रखें कि इन सभी प्रश्नों के अधिकतर पॉइंट एक दूसरे से मैच हो रहे हैं, इसीलिए हमें इनमें इसकी थीम, प्लॉट, समरी और इसके कैरेक्टरों के बारे में विशेष ध्यान रखते हुए हम इन सभी प्रश्नों को अच्छे तरीके से हल कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से इन प्रश्नों के तुम्हें आंसर देने हैं और किस तरह से इसकी वर्ड लिमिट कंप्लीट करनी है। जैसा कि मैंने अभी आपको बड़े प्रश्नों के बारे में समझाया है जो आंशिक रूप से 2020 के प्रश्न पत्र के लिए महत्वपूर्ण है। इन्हें 500 वर्ड में लिखा जाएगा और किसी भी प्रश्न को हल करते समय आप विशेष पॉइंट्स को ध्यान में रखें और इसे सारे प्रश्नों को पॉइंटों के माध्यम से लिखें। कम से कम 10 से 11 पॉइंट बनाते हुए आप प्रत्येक प्रश्न का आंसर दीजिए ताकि आपको अच्छे नंबर इनमें प्राप्त हो। अब मैं इस विषय पर चर्चा करूंगा कि तुम्हें किस तरह से इन प्रश्नों को हल करना है। तो इसके लिए मैं आपको ब्रिटिश पोइट्री में से फर्स्ट जो पोइट्री है विलियम शेक्सपियर की, जिसमें से शेल I compare दी के आने की विशेष संभावना है, मैं आपको इसके कुछ पॉइंट्स के बारे में बताना चाहूंगा कि किस तरह से आपको बड़े प्रश्नों को हल करना है। जैसा कि हमने डिस्कस किया है कि 2020 के लिए शेल I compare दी एक महत्वपूर्ण पोएम मानी गई है जो विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखी गई है। डियर स्टूडेंट, यह शेक्सपियर की एक सोनेट पोएम है जिसमें कवि ने अपने मित्रों को ट्रू ट्रिब्यूट दी है। इस पोएम को जब हम सोल आउट करेंगे एग्जाम पेपर में तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि किस तरह से आपको इसे सोल आउट करना है एग्जाम कॉपी में। तो ये कुछ पॉइंट्स मैंने लिखे हैं, उन पॉइंट्सों के आधार पर आप इस प्रश्न को हल कर सकेंगे। इसी के आधार पर आप बाकी अन्य क्वेश्चन को भी हल करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले जब आप इसको हल करेंगे तब आप तब आप सबसे पहले इंट्रोडक्शन अबाउट the poet के बारे में लिखे। इसे लिखते समय पोइट के बर्थ डेट, उसके महत्वपूर्ण रचनाएँ और उसकी उपाधियाँ, इन सभी के बारे में आप जानकारी दें। इसके बाद हम इंट्रोडक्शन अबाउट the poem लिखेंगे। इंट्रोडक्शन अबाउट the poem में आपको लिखना होगा कि शेल I compare दी किस तरह की पोएम है और कवि ने इस कविता में क्या कहना चाहा है। फिर इसके बाद हम समरी लिखेंगे। इसके बाद समरी के बाद हम थीम एंड प्लॉट के बारे में जानकारी देंगे। पाँचवें पॉइंट में हम लिखेंगे shall I compare thee as a sonnet poem, कि जैसा कि विलियम शेक्सपियर की जितनी भी पोएम्स हमारे सिलेबस में है वो सारी की सारी सोनेट पोएम है। तो शेल I compare दी एक सोनेट पोएम कैसे है, ये आपको डिस्क्राइब करना है। जैसा कि आपने पढ़ा होगा कि सोनेट पोएम चौदह लाइंस की एक पोएम होती है, तो आपको उन पोएम से के माध्यम से आपको ये समझाना होगा कि शेल I compare दी एक सोनेट पोएम कैसे है। इसके बाद हम छठा पॉइंट लिखेंगे poet's love with his friends. जैसा कि आपने पढ़ा है शेल I compare दी में कवि ने अपने मित्रों को ट्रू ट्रिब्यूट दी है, उसने अपने मित्रों को इमोर्टल बनाने की कोशिश करी है। तो सिक्स पॉइंट में हमें पोइट के ट्रू लव को एक्सप्लेन करना है अपने मित्रों को लेकर के। इसके बाद सातवां पॉइंट है poet's true tribute to his friends through this poem, कि किस तरह से उसने ट्रू ट्रिब्यूट दी अपने मित्रों को इस कविता के माध्यम से। आठवां पॉइंट है, आठवां पॉइंट है इसमें poet disinterest to compare his friends with summer days, कि कवि अपने मित्रों की तुलना गर्मी के दिनों से क्यों नहीं करना चाहता है, इसके बारे में तुम्हें डिस्क्रिप्शन देना है। नौवें पॉइंट में हम लिखेंगे poet gave true immortality to his friends. जैसा कि आपने पढ़ा है this is the poem in which poet gave true tribute to his friends, he try to make immortal to his friends. तो इस तरह से हमें इस पॉइंट में कवि के द्वारा दी गई इमोर्टलिटी के बारे में हम लिखेंगे। दसवें पॉइंट में हम कंक्लूजन लिखेंगे और ग्यारहवां पॉइंट हम क्रिटिकल कमेंट के साथ इस प्रश्न को सोल्व आउट करेंगे। क्रिटिकल कमेंट में स्टाइल के बारे में, ब्यूटी के बारे में, राइम के बारे में, साउंड के बारे में, फिगर ऑफ स्पीच के बारे में, कंपैरिजन के बारे में, कवि का ट्रू लव कैसे रहा, इन विषय बिंदुओं के साथ हम इसे कंप्लीट करेंगे। इस तरह से इस तरह से टोटल ग्यारह पॉइंट में जैसे कि मैंने आपको पहला प्रश्न बताया है, उसी के आधार पर आप बाकी अन्य प्रश्नों को हल करने की कोशिश करेंगे। बिना पॉइंट किसी भी प्रश्न को आप हल न करें, पॉइंट के साथ अगर आप प्रश्न को हल करने की कोशिश करेंगे और पूरी तरह से अगर उसे एक्सप्लेन करेंगे तो हो सकता है कि एग्जामिनर आपसे खुश रहे और वो एक अच्छे नंबर देने की आपको कोशिश करे। जैसा कि हमने पढ़ा है कि ब्रिटिश पोइट्री और इंडियन पोइट्री में से क्रिटिकल कमेंट से संबंधित और क्रिटिकल एप्रिसिएशन से संबंधित प्रश्न पूछे जाएँगे। तो आप क्रिटिकल एप्रिसिएशन का प्रश्न जिसने अच्छी तरीके से याद कर रखा है, वह किसी भी पोइट्री का आंसर अच्छे तरीके से दे सकता है। बशर्ते आप ये ध्यान रखें कि किसी भी आंसर को बिना पॉइंट के न लिखे, जैसा कि मैंने आपको पहला प्रश्न हल करके बताया है। आज की इस क्लास में हमने महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानकारी ली है। ये सारे प्रश्न जो मैंने बताए हैं ब्रिटिश लिटरेचर पोइट्री से रिलेटेड, इंडियन पोइट्री से रिलेटेड और ड्रामा से रिलेटेड, ये सारे प्रश्न आंशिक रूप से संभावित प्रश्न हैं जो 2020 के प्रश्न पत्र के लिए उपयुक्त माने गए हैं मेरे अनुसार। इसमें एक ड्रामा है एज you like it, जो बहुत ही अच्छा ड्रामा है, जो विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया ड्रामा है। यह एक पेस्ट्रोल कॉमेडी ड्रामा है। इस ड्रामा की स्टोरी अगर आप लोगों ने अच्छे तरीके से पढ़ ली तो मुझे लगता है कि आप इसमें अच्छे नंबर कवर कर सकते हैं। कहानी इसकी बहुत इजी है। इसके कहानी में दो प्लॉट चलते हैं, जिसमें एक सीनियर ड्यूक का है और एक रोलैंड डी बॉयज का है। सीनियर ड्यूक में ड्यूक फ्रेडरिक है जो इसका छोटा भाई है, और सीनियर ड्यूक की बड़ी बेटी का नाम रहता है रोजीलैंड। ड्यूक फ्रेडरिक की एक बेटी है जिसका नाम रहता है शीलिया। रोलैंड डी बॉयज की इसमें तीन संतान है, जिसमें जैक्स है, ओलिवर है और ओरलैंडो है। इस तरह से इसमें और भी कई कैरेक्टर हैं और सबसे महत्वपूर्ण इस ड्रामा में चार लव पेयर्स हैं, जिसमें मैं आपको बताना चाहूँगा। पहली जो लव पेयर है वो है ओरलैंडो रोजिलैंड, दूसरी है ओली, ओलिवर और शीलिया, और तीसरा है टच स्टोन ऑड्री, और चौथी है सिल्वियस और फेबे। ये बहुत अच्छा ड्रामा है जो विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है। I think if you will read this drama then you will get good number in this exam. So I suggest you, you should read the whole drama with its theme, plot and summary. ये सारे प्रश्न जो आज मैंने बताए हैं, आप इन्हें याद करें। इनसे संबंधित किसी भी तरह की कोई भी समस्या आप लोगों को हो तो मुझे आप इसकी जानकारी दे सकते हैं। मैं आपके हर प्रश्नों का जवाब इस वीडियो के द्वारा मैं आपको समय-समय पर देता रहूँगा। आप लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। अब हम अगले वीडियो में, जैसा कि मैंने तुम्हें पेपर पैटर्न के द्वारा बताया था, हम अगले वीडियो में इसके महत्वपूर्ण एक्सप्लेनेशन के बारे में और छोटे प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे। इसकी जानकारी मैं तुम्हें अगले वीडियो में दूँगा। Thank you very much dear friends.